दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel target for IAS and mppsc with kk। आज है 14 मई 2022 और हम लोग डिस्कस करने वाले हैं आज का मध्य प्रदेश का करंट अफेयर। काफ़ी कुछ इंपॉर्टेंट होने वाला है आज का मध्य प्रदेश का करंट अफेयर, जैसे कि मध्य प्रदेश के किस शहर में पुलिस चिकित्सालय की स्वीकृति की गई है, जनजातीय से भी संबंधित काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि हम आज के इस करंट अफेयर में डिस्कस करेंगे। उसके पहले आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा कि लास्ट डे हमारी वीडियो नहीं आई थी, उसके लिए क्षमा चाहूँगा, कुछ टेक्निकल कारण थे जिस कारण से मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पाया। तो इसमें 14 मई के साथ साथ कुछ करंट अफेयर यहाँ पर मैंने 13 मई के भी शामिल किए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं विदाउट वेस्टिंग ऑफ टाइम। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के किस शहर में पुलिस चिकित्सालय की स्वीकृति की गई है? दोस्तों इसकी घोषणा काफ़ी साल पहले हो गई थी, लगभग लगभग मेरे हिसाब से 8 से 9 मंथ पहले इसकी घोषणा कर दी गई थी। हमारे मध्य प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा जी द्वारा इसकी घोषणा कर दी गई थी और मैंने उस समय आप लोगों को बताया भी था, परंतु अब स्वीकृति कर दी गई है, अर्थात ऑफिशियली एक्सेप्ट कर लिया गया है किसके द्वारा, मंत्री परिषद की जो बैठक हुई थी उसमें। तो अब देखते हैं इसका राइट आंसर क्या है। आपको ऑप्शन नंबर 1 है भोपाल, इंदौर, जबलपुर या फिर उज्जैन। इसका राइट आंसर है दोस्तों आपको ऑप्शन नंबर 1 भोपाल, अर्थात भोपाल में ही पुलिस चिकित्सालय की स्वीकृति कर दी गई है। मध्य प्रदेश के गृह मंत्री कौन है? नरोत्तम मिश्रा है, यही विधि मंत्री हैं, काफी अधिक इंपॉर्टेंट है, इसको भी आपको याद रखना है क्योंकि आप सभी को मालूम हो अभी हाल ही में सुप्रीम कोर्ट का निर्णय आया था कि जो ओबीसी आरक्षण है उसको खत्म कर दिया गया था मध्य प्रदेश के जो नगरीय निकाय चुनाव थे उसमें, और उसी को चैलेंज देने के लिए अर्थात उसकी रिव्यू पिटीशन को दाखिल करने के लिए हमारे मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान हमारे मध्य प्रदेश के जो महान्यायवादी हैं उनसे मिलने गए थे। कहां पर गए थे? दिल्ली गए थे और उनके साथ में विधि मंत्री भी थे और नगरीय निकाय मंत्री भी थे। तो विधि मंत्री कौन है दोस्तों? नरोत्तम मिश्रा के पास विधि मंत्रालय भी है, गृह मंत्रालय भी है और संसदीय कार्य मंत्री भी है और सरकार के ऑफिशियल प्रवक्ता भी वही हैं, तो इसको आपको याद रखना है। मध्य प्रदेश के नगरीय निकाय मंत्री कौन है? भूपेंद्र सिंह है, तो इसको भी आपको याद रखना है। और नगरीय निकाय से संबंधित एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि इंदौर को लगातार 5 बार स्वच्छता सर्वेक्षण में टॉप मिल चुका है। इसके साथ ही साथ में स्मार्ट सिटी में नंबर 1 कौन सा शहर आया है? इंदौर आया है। इसके साथ ही साथ में आपको याद रखना है लाइट हाउस योजना के क्रियान्वयन में एक मध्य प्रदेश का एकमात्र शहर है जिसका चयन किया गया है, दिस इज आल्सो इंदौर। इसके साथ ही साथ में स्टार्टअप योजना की शुरुआत भी कहां से की गई है? इंदौर से। तो यह मुख्य रूप से यह चार फैक्ट हैं जिनको आपको याद रखना है, काफी अधिक इंपॉर्टेंट है। जबलपुर मध्य प्रदेश का कल्चरल कैपिटल इसे कहा जाता है, तो इसको आपको याद रखना है। मध्य प्रदेश का प्रथम कृषि विश्वविद्यालय जो कि 1964 में जिसे पंडित जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय के नाम से जाना जाता है, की स्थापना कहां पर की गई थी? यहीं पर की गई थी, अर्थात जबलपुर में। कलचुरी वंश की राजधानी कौन सा शहर रहा था? जबलपुर त्रिपुरी। यहीं पर दोस्तों आपको मालूम होना चाहिए मध्य प्रदेश में जो क्रांतिकारी आंदोलन की शुरुआत यहीं से हुई थी 1907 में, इसको आपको याद रखना है, काफी अधिक इंपॉर्टेंट है। झंडा सत्याग्रह भी यहीं पर हुआ था 1908 में, इसको भी याद रखना है, काफी अधिक इंपॉर्टेंट है। 23 मार्च की तारीख थी जिस दिन इसकी शुरुआत हुई थी ऑफिशियली रूप से, इसको आपको याद रखना है, काफी अधिक इंपॉर्टेंट है। और कांग्रेस का बावनवा अधिवेशन जो कि 1939 में हुआ था और इसमें सुभाष चंद्र बोस को बनाया गया था अध्यक्ष अध्यक्ष और तारीख क्या थी? ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जनवरी। तो इसको भी आपको याद रखना है, काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है। इसके साथ ही साथ उज्जैन, उज्जैन में हमारे विश्व की पहली वैदिक घड़ी लगाई गई है, तो इसको आपको याद रखना है। मंगलनाथ मंदिर को पृथ्वी का क्या माना जाता है? केंद्र बिंदु माना जाता है, तो इसको भी आपको याद रखना है, काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है, उज्जैन से ही संबंधित। और बाबा महाकाल की नगरी के नाम से इसे जाना जाता है। और प्राचीन नाम क्या था? अवंती था। और एक ताम्रकालीन यहाँ पर बस्ती मिली है, उसका नाम क्या था? कायथा। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है, कायथा। और वाकड़कर द्वारा ढूंढा गया था इसे 1962 में काली सिंध नदी के दाहिने तट पर, तो इसको भी आपको याद रखना है, काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट हो जाता है। और उज्जैनी दोस्तों दो भाग में बटा हुआ था, दक्षिणी उज्जैनी की राजधानी क्या थी? अवंती, और उत्तरी उज्जैनी की राजधानी क्या थी? उज्जैन। तो दोनों को आपको याद रखना है। और बौद्धकालीन नाम इसका क्या था? अच्युत गामिनी, जो कि मैंने आपको कई बार बता चुका हूं, यहाँ पर मैं नोट भी कर देता हूं, देख लीजिए आप, अच्युत गामिनी, तो यह इसका क्या था? बौद्धकालीन नाम था अच्युत गामिनी, तो इसको भी आपको याद रखना है। कुरघर एवं सुदर्शनपुर दो प्रमुख नगर हुआ करते थे यहाँ पर, तो इनको भी आपको याद रखना है। क्या नाम था दोस्तों? कुरघर और सुदर्शनपुर, तो यह दो प्रमुख यहाँ के नगर भी हुआ करते थे, तो इनको भी आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, मंत्री परिषद के अनुसार प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाएगा लाडली लक्ष्मी दिवस? आप लोग कहेंगे दोस्तों इतना अधिक कंफ्यूजन इस क्वेश्चन में रहा है और आज इसका कंफ्यूजन का अंत होता है, क्योंकि लगातार सरकार द्वारा इसकी डेट को फ्लक्चुएट किया जा रहा था। शुरुआत में कहा गया था कि इसे 2 मई को सेलिब्रेट किया जाएगा और प्रत्येक वर्ष सेलिब्रेट किया जाएगा, परंतु इस वर्ष अधिक विवाह होने के कारण अर्थात 2 मई को काफ़ी सारे शादी विवाह के कार्यक्रम थे, इस कारण से मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने क्या कहा कि हम इसे एक्सटेंड कर देते हैं, अर्थात इसे 8 मई को सेलिब्रेट करेंगे। तो उस बार सभी लोग जितने भी न्यूज़पेपर थे सभी में यही न्यूज़ थी कि 8 मई को सेलिब्रेट किया जाएगा लाडली लक्ष्मी उत्सव जो कि मनाया जाएगा। परंतु अब ऑफिशियल डाटा आया है और यह फाइनल डाटा है, तो इसको हमें याद रखना है। मंत्री परिषद की जो बैठक हुई थी कल, उसमें डिसीजन लिया गया है कि प्रत्येक वर्ष 2 मई को ही मनाया जाएगा। तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? 2 मई। अब इसको नोट कर लीजिए, फाइनल नोट है ये दोस्तों, अब बिल्कुल भी कंफ्यूजन नहीं होना है आप लोगों को, क्योंकि लगातार अलग अलग न्यूज आ रही थी और इन सब पर विराम लगते हुए अब घोषणा कर दी गई है कि 2 मई को प्रत्येक वर्ष मनाया जाएगा। परंतु इस वर्ष कितने किस तारीख को मनाया गया? तो इस वर्ष मनाया गया था 8 मई को। तो दोनों में अंतर है, आपको याद रखना है। प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाएगा? तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि लाडली लक्ष्मी दिवस कब मनाया जाना है मध्य प्रदेश में, तो आप 2 मई ही लगाएंगे। अगर आपसे पूछे कि इस वर्ष लाडली लक्ष्मी दिवस या फिर प्रथम लाडली लक्ष्मी दिवस किस तारीख को मनाया गया था, तो राइट आंसर is date 8 मई। और आपको फाइनल टच किस पर देना है? 2 मई पर देना है। This is the right answer. इसके साथ ही साथ 19 अप्रैल को क्या शुरू किया गया था? मुख्यमंत्री जो कि तीर्थ दर्शन योजना है उसकी दोबारा से शुरुआत कर दी गई थी 19 अप्रैल को, तो इसको भी आपको याद रखना है, काफी अधिक इंपॉर्टेंट है। तो किस तारीख को इसकी शुरुआत कर दी गई थी? 19 अप्रैल को। और इसके पहले यह कब शुरू हुई थी? 2012 में इसकी शुरुआत हुई थी 3 सितंबर को, तो इसको भी आपको याद रखना है, काफी अधिक इंपॉर्टेंट है।
आगे बढ़ते हैं, देखते हैं तेईस और पच्चीसवीं वाहिनी विश्वल भोपाल में सर्व सुविधायुक्त पुलिस चिकित्सालय की स्वीकृति कर दी गई है। फर्नीचर एवं खिलौनों से संबंधित उत्पादों की विनिर्माण इकाइयों के लिए विशिष्ट वित्तीय सहायता मुख्यमंत्री श्री चौहान की अध्यक्षता में हुई मंत्रिपरिषद की बैठक। इसमें लाडली लक्ष्मी जो उत्सव है उसको राज्य, जिला एवं ग्राम स्तर, पंचायत स्तर पर दो मई को आयोजित किया जाए ना। ग्राम पंचायतों में जिला स्तर पर लाडली फ्रेंडली घोषित करना और बालिकाओं को बारहवीं कक्षा के बाद स्नातक अथवा व्यवसायिक पाठ्यक्रम में अवधि न्यून अवधि दो वर्ष प्रवेश के लिए पच्चीस हजार रुपये जो प्रोत्साहन राशि है वह उपलब्ध कराया जाना इसके अंतर्गत प्रावधान किया गया है। आगे बढ़ते हैं, देश का पहला ग्रामीण जनजातीय तकनीकी प्रशिक्षण सेंटर मध्य प्रदेश के किस शहर में स्थापित किया जाएगा? This is the very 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 important types of question, तो इसको तो बिल्कुल भी आपको नहीं भूलना है, इसको नोट कर लीजिए कहीं पर। लेक्चर की पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। काफ़ी सारे लोग कमेंट करते हैं स्टूडेंट की सर साल का पूरा का पूरा करंट अफेयर मिल जाए, क्योंकि mppsc का आने वाला एग्जाम है जून में, तो उसके लिए मैं दोस्तों आपसे कहना चाहूँगा 2021 के पूरे साल के करंट की पीडीएफ मेरे टेलीग्राम चैनल पर उपलब्ध है। बिल्कुल शॉर्ट में मैंने पूरा टेलीग्राम चैनल पर आपको उपलब्ध कराया है, पूरा का पूरा सरकारी डाटा है। किसी भी बुक में आप जाएंगे उसमें आपको बहुत सारा लेंदी डाटा मिलेगा जो कि इंपॉर्टेंट नहीं है। अभी आपको गागर में सागर चाहिए है और उसके हिसाब से मुश्किल से 20 से 25 पेज के अंतर्गत मैंने उसका पूरा का पूरा कवर किया है। बहुत से बहुत पूरे साल के क्वेश्चन भी अगर आप देखेंगे दोस्तों तो 100 से भी ज़्यादा क्वेश्चन नहीं होंगे, इतने कम क्वेश्चन आपको कहीं पर मिले नहीं मिलेंगे और गारंटी देता हूं उससे बाहर आपका पेपर नहीं जाएगा। तो टेलीग्राम चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहां से आप ज्वाइन करिए। वहीं पर आप जैसे ही पिन मैसेज में जाएंगे you can easily access 2021 whole year current affair which is free of cost. आपको किसी भी प्रकार का कोई भी पेमेंट नहीं करना है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप उसको एक्सेस कर सकते हैं मेरे टेलीग्राम चैनल पर। इसी के साथ साथ मध्य प्रदेश के साथ ही साथ आपको उस जो करंट अफेयर की पीडीएफ है उसके साथ कुछ और अन्य चीज़ें आपको जोड़ना है, जैसे कि मध्य प्रदेश के अवार्ड, क्योंकि वो 2022 में दिए गए हैं तो उनको आपको याद रखना होगा, तो उसकी भी पीडीएफ मेरे टेलीग्राम चैनल पर है। जैसे कि आप देखेंगे हमारा तुलसी अकेडमी तुलसी अवार्ड दिया गया है। इसके साथ ही साथ आपको याद रखना है देवी अहिल्याबाई अवार्ड। इसके साथ ही साथ आपको याद रखना है हमारे जो अन्य अवार्ड है जैसे कि कालिदास अवार्ड। कालिदास अवार्ड की आपको यहाँ पर मैं राशि भी बता देता हूँ, पाँच लाख रुपए कर दी गई है। कालिदास और तानसेन दोनों की राशि पाँच लाख कर दी गई है, पहले यह दो लाख हुआ करती थी, तो इसको आपको याद रखना है। और अधिकतम जो हमारे अवार्ड है उनकी केवल और केवल दो लाख ही है। मैथिली शरण गुप्त सम्मान किसे दिया गया है, किशोर कुमार सम्मान किसे दिया गया है, तो साहित्य अकेडमी अवार्ड किसे दिए गए हैं, और पद्मश्री अवार्ड तो आपको याद होने ही चाहिए। चलिए एक बार आपको रिवाइज करा देता हूँ पद्मश्री अवार्ड किसे किसे दिए गए हैं। जैसे कि आपको याद रखना है सागर में किसे दिया गया है, काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। राम सिंह जी नाम है उनका, उनको दिया गया है। इसके साथ ही साथ राई नृत्य से वह जुड़े हुए थे। इसके साथ ही साथ आपको याद रखना है सेकंड किसे दिया गया है दोस्तों, गोंड जनजातीय कलाकार है, उनका नाम है दुर्गा। तो इसको भी आपको याद रखना है, काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है। तो इसी तरीके से आपको याद रखना है किन्हें किन्हें ये अवार्ड दिए गए हैं। तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर एक, भोपाल में पहला क्या किया जाएगा? जनजातीय तकनीकी प्रशिक्षण केंद्र स्थापित किया जाएगा। तो देश का पहला ग्रामीण जनजातीय तकनीकी प्रशिक्षण केंद्र भोपाल में स्थापित किया जाएगा। केंद्रीय राज्य मंत्री चंद्रशेखर करेंगे इसका शुभारंभ। क्रिप्स किसके साथ मिलकर जनजातीय युवाओं को प्रशिक्षण देगा? आपको ऑप्शन नंबर एक है मध्य प्रदेश सरकार, कौशल विकास निगम, जनजातीय विभाग, जनसंपर्क विभाग। इसका राइट आंसर है कौशल विकास निगम। तो जो क्रिप्स है दोस्तों, यह किसके साथ मिलकर जनजातीय जो युवा है उनको प्रशिक्षण देगा? जन कौशल विकास निगम से जुड़कर यह देगा। देखते हैं कौशल विकास निगम और क्रिप्स मिलकर देंगे जनजातीय युवाओं को प्रशिक्षण। मुख्यमंत्री श्री चौहान और श्री बी एल संतोष की उपस्थिति में हुआ अनुबंध। दोस्तों आपको याद होना चाहिए मध्य प्रदेश की कितनी जनसंख्या जनजातीय है? इक्कीस प्रतिशत जनसंख्या जनजातीय है और जनसंख्या के मामले में टॉप टॉप है मध्य प्रदेश। इसके साथ ही साथ अगर आप देखेंगे प्रतिशत के मामले में सबसे अधिक जनजातीय जनसंख्या कहाँ पर है तो मिजोरम, उसको आपको याद रखना है, काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, यूएनडीपी मध्य प्रदेश में कितने स्वास्थ्य केंद्रों में लगाएगा सोलर पैनल? काफी अधिक इंपॉर्टेंट है। इसका राइट आंसर है दोस्तों 75 जो स्वास्थ्य केंद्र है वहां पर यूएनडीपी द्वारा सोलर पैनल लगाए जाएंगे। तो यूएनडीपी देश प्रदेश के 75 स्वास्थ्य केंद्रों में लगाएगा सोलर पैनल। डंगर क्या है? हमारे मध्य प्रदेश के हरदीप सिंह डंगर पर्यावरण मंत्री हैं। यूएनडीपी प्रतिनिधि श्री श्रीनिवास ने बताया कि यूएनडीपी का फुल फॉर्म क्या है? संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम। मध्य प्रदेश सहित राज्य के 10 राज्यों में दोस्तों यह पूरा का पूरा कार्यक्रम है और इसमें हमारे यहाँ पर क्या किया जाएगा दोस्तों, 75 प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों पर सौर जो पूरे के पूरे किए जाएंगे। इसके साथ ही साथ में 15 इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन स्थापित किए जाएंगे। इसके साथ ही साथ में अधिकांश इंदौर में होंगे। क्षेत्र में 15 सोलर कोल्ड स्टोरेज और 50 सूक्ष्म एवं लघु उद्योग इकाइयों में एनर्जी ऑडिट करेंगे। तो यह काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है। प्रदेश में टायर जलाने के लिए नहीं लगेंगे नए प्लांट, यह किसने कहा? तो यह कहा हमारे पर्यावरण मंत्री जो कि हरदीप सिंह डंगर हैं, जो कि मैं आपको बता चुका हूं। तो जितने भी जो नए प्लांट हैं उनको नहीं लगाया जाएगा, तो यह भी काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है। आज के आपके क्वेश्चन, मध्य प्रदेश के किस शहर में बेकरी और फूड प्रोडक्ट इकाई लगाई जाएगी? And the next question is that देश के किस प्रदेश का जनजातीय विकास बजट देश में सबसे बड़ा है? तो thank you so much watching this video.